गाइस, क्या आपने कभी सोचा है कि क्या होगा अगर आप कभी खौलते हुए लावा में गिर जाओ? और क्या आपको पता है कि 500 साल से भी ज़्यादा पुराना एक जीव साइंटिस्ट के हाथों कैसे मारा गया? और गाइज़, आपने ये बहस कई बार सुनी होगी कि पहले मुर्गी आया या फिर अंडा, तो आज इस बहस का एग्जैक्ट साइंटिफिक आंसर आप इस वीडियो में जानने वाले हो। तो वीडियो को लाइक कर दो जल्दी से और आओ चलते हैं, जानते हैं इन सारे Facts को। गाइज़, आपने कई बार देखा होगा कि फ्यूल स्टेशंस पर यूज़ नो फ़ोन का साइन बोर्ड लगा होता है, लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि ऐसा क्यों होता है? क्या फ़ोन यूज़ करने से आग लग सकती है? तो इसका सही आंसर है गाइज़ नहीं, ऐसा कुछ नहीं होता, क्योंकि आग तो तभी लगेगी ना जब बैटरी से स्पार्क निकले या फिर उसे इग्निशन मिले। बट ऐसा होने के चांसेस काफ़ी कम होते हैं। हाँ, ये हो सकता है कि अगर आपका फ़ोन ब्लास्ट कर जाए और उससे जो स्पार्क निकले उससे आग लगने के चांसेस हैं। गाइस, क्या आप साउथ के top most famous comedian Brahmanandam के बारे में जानते हैं? उनके बारे में एक फैक्ट मैं आपको बताता हूँ, और ये फैक्ट ये है कि उनका नाम Guinness book of world record में लिखा गया है। क्यों? क्योंकि उन्होंने 28 सालों में 1000 से भी ज़्यादा film, more than a thousand films में काम किया है, और इसलिए उनका नाम Guinness book of world record में लिखा गया है। और उनकी नेटवर्थ 500 करोड़, 500 करोड़ के आसपास है। गाइस, 2006 में नॉर्थ अटलांटिक ओशन से एक जीव को निकाला गया और जब इस पर रिसर्च किया गया तब पता चला कि ये जीव 500 साल से भी ज़्यादा पुराना है, यानी कि उसकी उम्र 500 साल से भी ज़्यादा है। और उसका नाम रखा गया मोलस्क, या फिर उसका दूसरा नाम था मिंग। उसका मिंग नाम इसलिए रखा गया क्योंकि आज से 500 साल पहले जब उसका जन्म हुआ था तब चाइना में मिंग डायनेस्टी का राज चलता था और इसलिए इसका नाम मिंग रखा गया। लेकिन जब साइंटिस्ट इस पर फर्दर रिसर्च कर रहे थे तब गलती से अचानक ये जीव मर गया और इस तरह हमने 500 साल से भी ज़्यादा पुराने एक जीव को खो दिया। गाइस, क्या आपने भी कभी सोचा है कि क्या होगा अगर कोई इंसान लावा में गिर जाए? आप बोलोगे कि इसका ऑब्वियस सा आंसर है कि वो आदमी लावा में डूब जाएगा और पूरी तरीके से जल जाएगा, लेकिन ये आंसर सही नहीं है। देखो, सबसे पहले अगर कोई इंसान लावा में गिरता है तो सबसे पहले तो वो उसमें डूबेगा नहीं, उसके सरफेस पर ही तैरने लगेगा, क्योंकि लावा काफ़ी ज़्यादा डेंस होता है, मतलब घना होता है। इतना ज़्यादा डेंस होता है लावा कि कोई इंसान उसके अंदर डूब नहीं सकता है, बट हाँ, उसके सरफेस पर ही वो तैरता रहेगा। अगर कोई इंसान लावा में गिरता है तो जलने से पहले ही वो मर जाएगा, क्योंकि लावा के सरफेस के ऊपर बहुत सारी पॉइजनस गैसेज होती हैं जो इंसान की जान सिर्फ कुछ मिनटों में ही निकाल देंगी। और पॉइजनस गैसेस के साथ साथ वो इंसान बुरी तरीके से जल जाएगा, क्योंकि लावा का टेम्परेचर अप्रॉक्सीमेटली 700 डिग्री सेल्सियस से लेकर 1200 डिग्री सेल्सियस तक होता है। तो वो इंसान कुछ ही मिनट में भी नहीं बल्कि कुछ ही सेकेंड्स में मर जाएगा। और रेफरेंस के लिए मैं बता दूं कि लोहा भी 100 डिग्री सेल्सियस पर पिघल जाता है और यहाँ पर 700 डिग्री सेल्सियस है, यानी कि 7 गुना ज़्यादा टेम्परेचर। तो सोचो इंसान का क्या हाल होगा।
गाइज़ आपने ये बहस कई बार सुनी होगी कि पहले मुर्गी आया या फिर अंडा। तो चलो गाइज़ इस बहस का साइंटिफिक और सही जवाब इस वीडियो में मैं आपको देता हूँ। तो इसका सही आंसर है गाइस कि सबसे पहले एक मुर्गी एग्जिस्टेंस में आई थी, ना कि एक अंडा, क्योंकि अंडे के जो सेल्स होते हैं मतलब उसका जो कवरिंग होता है, उसको बनाने के लिए जो प्रोटीन यूज़ होता है, वो सिर्फ एक मुर्गी ही बना सकती है। अब आप बोलोगे तो फिर मुर्गी कहाँ से आई, अंडे से ही आई होगी ना? तो ये इसका सही आंसर नहीं है, ऐसा नहीं हुआ था। आप एक चीज़ इमेजिन करो, ऐसा नहीं हुआ था कि लाइफ चल रही है और अचानक से आसमान से एक मुर्गी टपक पड़ी थी, ऐसा नहीं हुआ था। वो हज़ारों सालों से अपने एंसेस्टर्स से इवॉल्व करती हुई आ रही है और आज जो हम मुर्गी देखते हैं वो हज़ारों साल पहले ऐसी नहीं हुआ करती थी। इसको समझने के लिए आप ऐसे इमेजिन करो कि हम इंसान मतलब होमोसेपियंस कई हज़ार सालों से इवॉल्व करते आ रहे हैं और आज फाइनली हम ऐसे दिखते हैं। तो इसी तरह ही मुर्गियाँ भी कई हज़ारों सालों से इवॉल्व करती हुई आ रही हैं और जैसा वो आज दिखती हैं वो हज़ारों साल पहले ऐसी नहीं दिखती थी जैसा वो अभी दिखती है। कहीं मुर्गियाँ भी हज़ारों सालों से अपने एंसेस्टर्स से इवॉल्व करती हुई आ रही है और आज जैसा वो दिखती हैं वो हज़ारों साल पहले वैसी नहीं दिखती थी। तो इस बहस का सही आंसर है कि पहले मुर्गी आई थी ना कि अंडा। तो गाइज़ बस आज के इस वीडियो में बस इतना ही। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को भी प्रेस कर देना। इस वीडियो को शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ ताकि वो भी इससे सीख सकें। तो गाइज़ मैं मिलता हूँ आपसे जल्द ही किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and at the end इस वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग। और गाइज़ अब वीडियो से हटकर एक बात, मैं जानता हूँ कि काफ़ी दिनों से वीडियो नहीं आ रही थी, काफ़ी दिनों से नहीं, इनफैक्ट कुछ महीनों से। तो गाइज़ इतने दिनों से वीडियो ना आने का रीज़न ये है कि मेरे बोर्ड एग्ज़ाम्स के साथ साथ कुछ एंट्रेंस एग्ज़ाम्स भी थे, तो उनकी प्रिपरेशन की वजह से मुझे टाइम नहीं मिल पा रहा था। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आप समझोगे, लेकिन अब आप चिंता मत करो, अब से वीडियोज़ रेगुलरली आएंगी। तो बस आप अपना सपोर्ट और प्यार ऐसे ही बनाए रखना, बस यही कहना था आपसे।